Jai Shri Ram Dosto, my name is Manan and you are watching Gaur Manu Automobiles and let's get this video started. दोस्तों आप जो सब जो गाड़ी देख रहे हैं वो है XUV 300। साथ ही खासियत इस गाड़ी में यह है कि ये कुछ ऐसे यूनिक फीचर लेके आती है जो कि इससे ऊपर वाले सेगमेंट में भी नहीं है। तो देखते हैं ऐसे क्या क्या यूनिक फीचर हैं दोस्तों जो ये गाड़ी ऑफर करती है। पहला यूनिक फीचर है दोस्तों फ्रंट पार्किंग सेंसर्स, जो कि आपको जो आपका बर्ड गार्ड है ना, ये यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं, जिससे आपकी जो ड्राइविंग की जो कन्वीनियंस है वो इंक्रीज हो जाती है। साथ ही साथ जो आपकी टाइट पार्किंग स्पॉट्स होते हैं वहाँ पर आप इसे आराम से पार्क कर सकते हैं। दूसरा जो फीचर दोस्तों इसमें आता है वो है आपका लो प्रोफाइल टायर्स का। हाँ दोस्तों, लो प्रोफाइल टायर्स। दोस्तों यही जो गाड़ी है पूरे उसमें सेगमेंट में जो कि लो प्रोफाइल टायर आपको ऑफर करती है। जिस होता क्या है इससे, इससे ये होता है कि आपकी जो हाईवे की स्टेबिलिटी है पहली तो वो इंक्रीज हो जाती है। दूसरी बात ये कि जो इसकी डायनामिक्स है, ड्राइविंग डायनामिक्स, कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत फ़र्क होकर वो इंक्रीज हो जाता है और आपको जो चलाने का मज़ा है वो आपका इंक्रीज हो जाता है। वहीं इसके साइज़ की बात करूँ तो इसमें आपको मिलते हैं 215 बाई 55 आर 17 इंचज़ के लो प्रोफाइल टायर्स, जो कि आप देख सकते हैं काफ़ी सुंदर लग रहे हैं देखने में। तीसरा जो उसमें फीचर आता है यूनिक वो है दोस्तों हीटेड ओ आर वी एम्स का, जो कि मुझे प्रैक्टिकली भी काफ़ी अच्छा लगा देखने में। साथ ही साथ दोस्तों होता क्या है इसमें कि जैसे आप जो है सर्दियों में अपनी गाड़ी चला रहे हैं तो उस वक्त होगा क्या कि आप जो धुंध है जो फॉग है वो आपके ओ आर वी एम पे आके जो है जमा हो जाता है। अब आप क्या करते हैं उसको जो है हाथ से क्लीन कर रहे हैं या अपना कपड़ा वगैरह से क्लीन कर रहे हैं, लेकिन वो कुछ टाइम बाद जो है फिर से जो है वो वहीं आके जमा हो जाता है। उस वक्त आता है हीटेड ओ आर वी एम जो है काम करता है। होता क्या है, जैसे ही उसको आप बटन को ऑन करोगे इसके हीटेड ओ आर वी एम को, तो इसके अंदर जो है कॉइल लगी रहती है ऐसे, ये आप देख रहे हो ऐसे ना कॉइल लगी रहती है। उस वक्त होता होता क्या है कि वो कॉइल जो है हीट जनरेट करना शुरू कर देती है और उसके थ्रू जो इसका सरफेस है वो गर्म होना शुरू हो जाता है। उसके बाद जो है ये जो यहाँ पर जितनी भी ड्रॉपलेट्स हैं वो सारी जो है नीचे आ जाती हैं और सारा जो ओ आर वी एम है वो क्लीन हो जाता है। अब चलते हैं इसके अंदर और वहाँ देखते हैं क्या यूनिक फीचर आपको देखने को मिलता है। चौथा है दोस्तों इसकी स्टीयरिंग का टायर डायरेक्शन मॉनिटर। होता क्या है, जैसे अब मैं इसकी स्टीयरिंग घुमा रहा हूँ तो आप देख रहे हैं कि इसकी स्टीयरिंग की डायरेक्शन बता रहा है कि इस वक्त जो स्टीयरिंग का जो, जो टायर है आपका मेन जो रहता है टायर की पोजीशन बताता है कि जैसे ये टायर जो है इस वक्त इतना जो है पूरा मुड़ा हुआ है। अब मैं इसको सीधा कर देता हूँ तो ये जो है अब ये बिल्कुल सीधा है कि मैं गाड़ी चलाऊंगा तो बिल्कुल सीधी चलेगी। ऐसे ही ये अगर मैं इसको लेफ्ट की तरफ टर्न करूंगा तो ये ऐसे बताएगा। उसके बाद जो आता है वो आता है इसके स्टीयरिंग को मोड सेलेक्ट करने का। जैसे आपका मन है कि आपको जो है कंफर्ट में चलानी, तो अब जो है ये स्टीयरिंग जो है ऐसे आराम से घूम रही है। अब मैं जैसे ही इसे जो है आप देख रहे हो कि ये जो है नॉर्मल में आ गई है, पहले कंफर्ट में आ रही थी, अब जो है नॉर्मल में आ गई है। तो अब मैं क्या करूँगा, अब जो है चलाते वक्त जो है आपको ये डिफरेंस दिखना शुरू हो जाएगा। होगा क्या कि थोड़ी जो इसमें जो हार्डनेस है वो आपकी हो जाएगी। उसके बाद जैसे ही आप, जैसे आपने देखा, अब मैं इसको जो है स्पोर्ट में स्विच कर देता हूँ। अब आप देख रहे हो कि इस वक्त जो है ये स्पोर्ट मोड में है और दोस्तों यहाँ पर जो है स्टीयरिंग थोड़ा भारी हो चुका है, तो थोड़ा जो वेट है इसने अपने आप ही गेन कर लिया है। और ये जो चीज़ है मुझे काफ़ी अच्छी लगी प्रैक्टिकली भी, और एक तरीके से देखा जाए तो काफ़ी इंप्रूवमेंट है ये mahindra की तरफ से, वो भी एक इंडियन कार ब्रांड की तरफ से। अब जो चौथा इसमें, वो पांचवा इसमें यूनिक फीचर आता है, वो आता है डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल। अब आप सपोज़ कीजिए कि मैं बैठा हुआ हूँ अंदर और जो है मैंने एसी अपना बढ़िया करके स्पीड में कर रखा है और मैं जो हूँ अपना अंदर ठंडक के मज़ा ले रहा हूँ। अब एक मेरा यहाँ पर दोस्त बैठा हुआ है, अब हुआ क्या, अब उसको मैंने कुछ सामान लेने भेज दिया कि भाई ये सामान लिया, या एक तरह के मोमोज़ वो कर लेते हैं कि भाई जाके मोमोज़ लिया, है ना। और जो है अब वो आ गया बाहर से, गर्मी पड़ रही है ऐसी कड़ी। अब होगा क्या कि जैसे ही वो बाहर से अंदर आएगा और अगर मैंने अपने जो है अंदर का टेम्परेचर 16 डिग्री या एक तरह के तरह 20 डिग्री हो रखा है, तो उसके जो आके हो सकता है उसकी तबीयत वगैरह में ख़राब, तो थोड़ा आप समझ सकते हैं कि टेम्परेचर जो है एकदम चेंज होने की वजह से तबीयत वगैरह ख़राब हो सकती है। तो उस वक्त वो होगा क्या कि जैसे अगर मैंने अपना टेम्परेचर 16 डिग्री कर रखा है तो इधर की तरफ का टेम्परेचर होगा वो अपनी तरफ से 20-22 डिग्री जो भी वो करना चाहे वो कर देगा। तो इस वाले एसी वेंट से और इस वाले एसी वेंट से जो है उसके हिसाब से टेम्परेचर के हिसाब से हवा निकलेगी, और इस वाले टेम्परे इस वाले एसी वेंट और इस वाले एसी वेंट से मेरे हिसाब से हवा निकलेगी। तो ये भी दोस्तों काफ़ी अच्छा प्रैक्टिकल फीचर है जो कि इसके ऊपर वाले सेगमेंट में भी कार ऑफर नहीं करती हैं। अब दो चीज़ें जो दूसरी कार्स ऑफर करती हैं लेकिन ये वाली जो आ, गाड़ी है वो आपको ऑफर नहीं करती है, वो मैं बता दोस्तों अब हम बैठे हुए हैं गाड़ी की सेकंड रो में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एसी वेंट्स जो है देखने को नहीं मिलते हैं, जो कि दूसरी कार जो है सेगमेंट की सारी जो मैक्सिमम कारें ऑफर करती है, सिर्फ ये और विटारा ब्रेजा ऑफर नहीं करती हैं, जो कि मुझे पर्सनली अच्छा नहीं लगा। लेकिन हाँ ये बात है कि इसका एसी जो है आगे आप देख रहे हैं, एसी जो है काफ़ी अच्छा और अच्छी कूलिंग करता है, तो एक से डेढ़ मिनट के अंदर आपकी पूरी हो जाती है। लेकिन कहीं ना कहीं ये जो है खाली चीज़ें मिसिंग लगती है, क्योंकि पीछे कोई आपको सॉकेट वगैरह भी नहीं, और ये जो है ये यहाँ पर जो एसी वेंट है वो भी देखने को नहीं मिलता। अब चलते हैं पीछे की तरफ और वहाँ देखते हैं कि एक जो दूसरी कार ऑफर करती है वो नहीं करता है, नहीं करती ये वाली कार। तो उसको मैं खोल लेता हूँ। दोस्तों वो है इसका बूट स्पेस, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कितना इसमें बूट स्पेस है। ये मैं फीचर की तरह काउंट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि features होते हैं अभी कन्वीनियंस इंक्रीज़ करने के लिए, लेकिन अगर आपको एक तरीके से बूट स्पेस में कहीं ना कहीं कमी मिल रही है तो हो सकता है आपके लिए जो है थोड़ा वो इनकन्वीनियंट रहे कि आपको थोड़ा एडजस्ट करना पड़े। तो इसलिए मैं इस चीज़ को फीचर की तरह काउंट कर रहा हूँ, क्योंकि आप देख सकते हैं ज़्यादा सामान नहीं है, सिर्फ ये एसी की वायर वगैरह है जो गैस की वायर होती है और कुछ भैया का सामान है, सिर्फ और सिर्फ वो है। और यहाँ पर जो है इसकी पायनियर का जो है ये बेस्ट सब वूफर जो है रखा हुआ है। और थोड़ा मुझे इसकी डिज़ाइनिंग से ही वो लगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो डिज़ाइनिंग है इसकी इस तरीके से की गई है कि थोड़ा जो है ये बूट को जो है वो जो ऑक्यूपाई कर रही है। आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो है थोड़ा ऐसे की तरफ नीचे होकर आ रहा है, तो वहीं ना मुझे मुझे थोड़ा ये जो है इनकन्वीनियंस क्रिएट करने वाली चीज़। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो। वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए कि वीडियो कैसी लगी, और अगर आप भी ऐसी वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद और स्टे सेफ।